तो आपने लगभग कुछ वैसा ही किया है।
लोकेश जी जवाब देंगे। लोकेश जी, क्यों Rahul Gandhi इतना लेट एंट्री हुई है? आप लोग उनसे चाहते नहीं थे कि प्रचार करें, या लग रहा था कि इनसे सीटें घट जाएंगी, या जीत ही रहे हैं इसलिए उनको बुलाने की जरूरत ही नहीं पड़ी, क्या हुआ है?
देखिए, ये भाजपा की जो किसी एक व्यक्ति के प्रति टिप्पणी करने की एक आदत है, ये बहुत ही शर्मनाक और निंदनीय है। Rahul Gandhi जी ने आज तक कभी किसी एक पॉलिटिशियन के प्रति ऐसा कोई तंज या रिमार्क नहीं कसा, लेकिन इस पर्टिकुलर स्तर पे गिर के
अरे भाई क्या बात कर रहे हैं, प्रधानमंत्री को
Rahul Gandhi ने कभी नहीं कहा
भाजपा
क्या क्या नहीं बोला
सर।
वाले खुद अपनी
है, क्या
लोकेश भाई,
एक
बात कर रहे हैं सर।
Rahul Gandhi ने कभी नहीं कहा।
शैली दर्शाते हैं, अपनी एक मानसिकता दर्शाते हैं।
सूट बूट सरकार।
दूसरी बात, अभी राजकोट रैली में Rahul Gandhi जी ने एक बहुत अच्छा मुद्दा उठाया।
अरे भाई
उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने जब नर्मदा का सरदार सरोवर डैम बनाया, उसके बाद में स्टैचू ऑफ यूनिटी खड़ा कर दिया, उन्होंने ट्राइबल्स के बारे में बिल्कुल नहीं सोचा। वो सीट जो है भाजपा हारी थी। और आज भी जो ट्राइबल वर्ग है और आरएसएस जो उन्हें वनवासी कहता है, उसे कांग्रेस आदिवासी कहती है और उनके मुद्दों के लिए कांग्रेस खड़ी है। तो जो सेंट्रल गुजरात और साउथ गुजरात की आप बात करते हैं, उसमें ट्राइबल जो शेयर है वो तो भाजपा को वोट देने से नहीं रहा। आप इस बात को मुझसे लिख कर ले लीजिए। इस मुद्दे पर ट्राइबल्स को पूरा भरोसा है कि कांग्रेस है जो उनके मुद्दों के लिए खड़ी है, जो उनके मुद्दे लेकर जाएगी और उनका उद्धार करेगी।
सुशांत जी,
दूसरी बात, अगर मैं कपड़े व्यापार की बात करता हूं, आप केवल जो है 3 डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं ना, वडोदरा, अहमदाबाद और सूरत, जिनके ऊपर भाजपा को नाज है कि यहाँ के वोटर भाजपा के लिए ही वोट करेंगे। तो आज बता दूं, पूरा जो कपड़ा उद्योग है, जहां पर कैंडी का रेट 1 लाख से ऊपर जा चुका है, वहां पर पूरे कपड़े उद्योग के मजदूर, व्यापारी सब तंग है, जीएसटी से तंग है। अगर मैं बात करता हूं इन शहरी इलाकों की, तो टैक्स से लेके महंगाई से लेके जो डीजल सीएनजी का रेट है 37% बढ़ चुका है।
अच्छा एक बात बताइए लोकेश भाई, मैं ये प्रश्न रखता हूं दूसरों के सामने, मुझे ये बताइए लोकेश भाई, कपड़ा उद्योग बर्बाद हो गया आप कह रहे हैं जीएसटी की वजह से।
आनंद का जो मिल्क कॉरिडोर है वहां से भाजपा नहीं है, तो भाजपा को वोट कौन देगा? आप मुझे ये तो बताइए। आपके जुमलेबाजी से भाजपा को वोट नहीं मिलने वाले।
लोकेश भाई मेरा प्रश्न तो सुन लीजिए, मैं कह रहा हूं जीएसटी की वजह से कपड़ा उद्योग गुजरात में बर्बाद हुआ आप कह रहे हैं, और इसलिए व्यापारी वर्ग नाराज है।
जी
तो फिर 2019 के चुनाव में गुजरात में बीजेपी को लोकसभा सीटें कैसे आई?
देखिए, 2019 और 2022 में बहुत फर्क है।
क्या?
कोविड के बाद में, कोविड के पहले कैंडी का रेट लाख रुपए से कम था, 70 या 75 हजार रुपए प्रति कैंडी का रेट चल रहा था। आज 1,10,000 के ऊपर कैंडी का रेट जा चुका है। आज ऑयल का रेट अगर हम देखें, पेट्रोल, डीजल और सीएनजी का, ये 100 रुपए के पार जा चुका है, 100 रुपए, 112 रुपए का रेट चल रहा है।
पर सर मैं कह रहा हूं जीएसटी तो तब भी थी 2019 में मुद्दा, तब 2019 के बाद बर्बाद हुआ।
देखिए, पहले इनपुट की कॉस्टिंग इतनी ज्यादा नहीं थी, पहले इनपुट की कॉस्टिंग इतनी ज्यादा नहीं थी, आज इनपुट की कॉस्टिंग दुगनी हो चुकी है।
अच्छा ठीक है, संगीत रागी जी छोटे में दीजिए, फिर मैं राजगोपालन जी के पास जाऊंगा, आप कुछ रिस्पॉन्ड करना चाह रहे हैं। संगीत रागी छोटे में।
देखिए, आपने सही कहा कि जीएसटी का मुद्दा तो उस समय भी था, बाकी महंगाई ये सारे मुद्दे जो है वो हर समय विपक्ष एक नारा की तरह प्रयोग करता है। गरीबी है, बेरोजगारी है, भ्रष्टाचार है। सवाल ये है कि आपकी क्रेडिबिलिटी क्या है? क्या आपकी क्रेडिबिलिटी को कोई जनता एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है? गुजरात की जनता कांग्रेस पार्टी को नहीं एक्सेप्ट कर रही है। दूसरी बात, आपने कहा कि Rahul Gandhi ऐसी टिप्पणी नहीं करते हैं। अरे भाई, चौकीदार चोर है से लेकर के कौन से ऐसे मौत के सौदागर, क्या क्या गांधी परिवार ने छोड़ा है सर, क्या गांधी परिवार ने छोड़ा है?
ये तो सत्य था ना जी।
चौकीदार चोर है सत्य था लोकेश भाई, चौकीदार चोर है सत्य था। माफी मांगी थी Rahul Gandhi ने, माफी मांगनी पड़ी थी
मैं बताता हूं आपको, APJ shipyard
सुन लीजिए,
कोर्ट के अंदर।
APJ shipyard limited, Nirav Modi, Lalit Modi, ये
सुन लीजिए, सुन लीजिए
नीरव मोदी क्या,
सब पलायन करके
सर,
नीरव मोदी क्या,
किसके कार्यकाल में गए?
नीरव मोदी किसको, किसने नीरव मोदी को भगाया था?
नहीं नीरव मोदी क्या, जरा सुने, नीरव मोदी क्या, नीरव मोदी को कौन
नीरव मोदी क्या,
नहीं, आप
लेकर आ रहा है जरा बताइए।
नीरव मोदी को कौन, नीरव मोदी को सर, नीरव मोदी को, नीरव मोदी किसकी then थी सर?
मुझे बताइए, सबसे ज्यादा पलायन किसके कार्यकाल में हो रहा है? किसके कार्यकाल में पंजाब नेशनल बैंक के सबसे ज्यादा स्कैम हुए? किसके कार्यकाल में सबसे ज्यादा घोटाले हो रहे हैं?
क्या नरेंद्र मोदी की नीरव मोदी then थी?
वो भाजपा के समय में हो रहे हैं। आप मुझे
भाजपा के समय में
क्या नीरव
बताइए,
घोटाले हो रहे हैं तो बताइए ना कौन से घोटाले
मोदी नरेंद्र मोदी की then थी?
पंजाब नेशनल
हैं,
आज नीरव मोदी को
बैंक
कौन से
लाने का
के सारे घोटाले
घोटाले हैं?
प्रयास यदि कर रहा है तो बीजेपी सरकार ही कर रही है।
भाजपा कार्यकाल में नहीं हुए?
हाँ, मनमोहन सिंह के समय क्या स्थिति थी?
राजगोपालन जी मुझे ये बताइए, अभी लोकेश जी कह रहे हैं ये चौकीदार चोर है, ये सही था, जबकि चौकीदार चोर है पे तो मैंडेट आ चुका 2019 का कि पब्लिक क्या सोचती थी। अभी भी कांग्रेस वहीं फंसी हुई है।
नहीं, सुप्रीम कोर्ट का उस पर जजमेंट आ चुका है सुशांत जी, उस सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आ चुका है उस मुद्दे पर।
सुशांत बाबू, मैं कांग्रेस को कम से कम 35 साल रिपोर्ट किया है। कांग्रेस के बारे में मुझे Sitaram Kesri, PV Narasimha Rao spokesperson थे 1977, उधर टाइम से मैं इंडियन एक्सप्रेस अखबार कांग्रेस को मैं रिपोर्ट करते आ रहा हूँ। कांग्रेस का लीडर कंफ्यूज्ड है। मैं सोचा आज कांग्रेस का प्रवक्ता भी कंफ्यूज्ड है, क्योंकि मुझे लगता है आने वाले दिन में चौकीदार चोर करके निकल गया है, कोर्ट में माफी मांगा है, उसको भी बरकरार करना है। वो तो छोड़ दीजिए, ये तो पुराना बात है, नए बात आज की एक चीज तो आप यूजीसी यूसीसी यूसीसी बोल रहे हैं, सद्दाम हुसैन को क्यों नहीं लेके आ रहा आपने? क्योंकि उसमें कांग्रेस क्यों पीछे जा रहे हैं? hemant biswas sharma ने हमेशा चुटकुला सुनाते हैं, एक कुत्ता को ऊपर उसको मसाज करके करके उसको बिस्किट लगा दिया, तरुण गोगोई साहब ने खा लिया, मैंने खाया करके एकदम ऊंचा उड़ा दिया है उस कहानी का। अभी सद्दाम हुसैन को लेके आ गया है, सद्दाम हुसैन को बराबर Rahul Gandhi का निकल करना मैं समझता ठीक नहीं है, वो गलत कंपैरिजन है, ये गलत कंपैरिजन है, क्योंकि वो उनकी भाषा से कर दिया है, वो उनकी माइंड पर जो सद्दाम हुसैन का कई स्टैचू नीचे गिरा है, ऐसे कांग्रेस तो गिर चुकी है।
देखिए, ये बातें कपिल शर्मा शो में अच्छी लगती है।
कांग्रेस को मुझे समझ में इस पैनल में कम से कम आप सबको मैं आदर करता हूं, लेकिन मुझे दुष्यंत नागर साहब जानते हैं जैसे नजदीक था मैं कांग्रेस लीडरशिप का सामने, लेकिन वो कांग्रेस तो खत्म हो चुकी है भैया, उसके बारे में क्यों RIP है, रेस्ट इन पीस।